implement fit करने का तरीका। implement जोड़ने से पहले टॉप लिंक की सहायता से सेंसिंग चेक करें कि लिफ्ट काम कर रही है या नहीं। इसके लिए काला लीवर को लिफ्ट जोन, न्यूट्रल जोन तथा ड्राफ्ट जोन में रखते हुए टॉप लिंक से दबाने पर लिफ्ट उठनी चाहिए। दबाव हटाते ही वहीं रुक जानी चाहिए तथा नीचे गिरनी चाहिए। सेंसिंग चेक करते समय मिक्स मोड में पीला लीवर नीचे रखना पड़ेगा तथा नॉन मिक्स मोड में पीला लीवर ऊपर रखना पड़ेगा। ट्रैक्टर को रिवर्स करके implement के पास लाएं। implement जोड़ने के लिए पीले लीवर का प्रयोग करें। इसके लिए मिक्स मोड में काला लीवर बिल्कुल नीचे रखें। नॉन मिक्स मोड में काला लीवर बिल्कुल ऊपर रखें। implement की पिन को पहले बाईं ड्रॉ आर्म की ओर से जोड़ें, जबकि आप ड्राइवर सीट पर बैठे हों। अब implement की पिन से दाईं ड्रॉ आर्म को जोड़ें। पिन डालते समय अलाइनमेंट बनाने के लिए लिफ्टिंग गियर असेंबली का प्रयोग कर सकते हैं। सिंगल स्लॉट ब्रैकेट में टॉप लिंक को ट्रैक्टर के साथ जोड़ते समय कनेक्टिंग पिन को बाएं से दाएं की ओर डालें। ध्यान रहे कि कनेक्टिंग पिन को कभी दाएं से बाएं नहीं डालना चाहिए, वरना hydraulic system ठीक काम नहीं करेगा और इस बोल्ट से स्प्रिंग प्लेट अटकेगी। डबल स्लॉट ब्रैकेट में यदि टॉप लिंक को बाईं तरफ वाले स्लॉट में लगाना है तो पिन को बाईं तरफ से ही डालें और यदि टॉप लिंक दाईं तरफ वाले स्लॉट में लगाना है तो पिन को दाईं तरफ से ही डालें। implement को लगाने के बाद दोनों तरफ चेन असेंबली की फ्री प्ले आवश्यकता के अनुसार रखें। यह दो से तीन इंच के बीच होनी चाहिए। कनेक्टिंग पिन डालने से पहले पिन की कैटेगरी की अवश्य जांच करें। यदि स्लॉट का होल बड़ा है तो कैटेगरी दो की पिन का प्रयोग करें। यदि स्लॉट का होल छोटा है तो कैटेगरी एक की पिन का प्रयोग करें।